Pencil नाम सुनते ही बचपन याद आ जाता है, याद भी क्यों न हो हमारे बचपन का अहम हिस्सा जो रही है पेंसिल, हमारा पहला प्यार बोल लो या फिर दोस्त। हाथों से पकड़ा कर चलवाई जाती थी पेंसिल। आज हम पेंसिल की बजाय पेन का ज़्यादा उपयोग करते हैं। बचपन में हमको पेंसिल से लिखना और पढ़ना सिखाया जाता था क्योंकि पेंसिल का लिखा हुआ रबड़ की सहायता से मिटाया जा सकता है। एक रिसर्च के अनुसार अगर बच्चे पेंसिल से ड्राइंग करते हैं तो ये उनके दिमाग की कसरत के लिए काफ़ी ज़रूरी है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको पेंसिल का इतिहास, आविष्कार, पेंसिल कैसे बनाई जाती है और पेंसिल से जुड़े तथ्य के बारे में बताएंगे। पेंसिल का इतिहास। पेंसिल शब्द की उत्पत्ति लेटिन भाषा के शब्द पेनिसिलिन से हुई है, जिसका अर्थ होता है पूंछ। साल 1564 में जब इंग्लैंड में बहुत भयानक तूफान आया था, तूफान की वजह से पूरा जंगल उजड़ गया और बड़े बड़े पेड़ जड़ से उखड़ गए थे। तूफान की वजह से पूरा जगजीवन अस्त व्यस्त हो गया था। फिर कुछ दिनों बाद वहां से भेड़ बकरियों को चराने के लिए चरवाहे का दल गुजरा। उन्होंने देखा कि जो पेड़ जमीन पर पड़े थे उनकी जड़ों पर बहुत तादाद में काला सा दिखने वाला पदार्थ लगा हुआ था। उन्होंने सोचा शायद ये कोयला है। उन्होंने उस पदार्थ को कोयला समझकर जलाने की काफ़ी कोशिश की, लेकिन वो नहीं जला। वो समझ नहीं पा रहे थे आखिर ये पदार्थ क्या था। उन्होंने इसे काले पदार्थ का नाम दे दिया और बकरियों के ऊपर निशान बनाने के लिए इस्तेमाल में किया जाने लगा। बाद में इसका नाम ग्रेफाइट रखा गया। ग्रेफाइट को कागज़ में लपेटकर इंग्लैंड के बाजार में भेजा जाने लगा और फिर सोलहवीं शताब्दी में लोगों द्वारा ग्रेफाइट से लिखा जाने लगा। ग्रेफाइट का नर्म और नाजुक होने की वजह से लोगों को लिखने में काफ़ी परेशानी होती थी, तो ग्रेफाइट के चारों ओर धागे से लपेटकर लिखना शुरू किया। साल 1560 में इटालियन लोगों ने एक तरकीब सोची। उन्होंने जुनिपर नाम का एक पेड़ का इस्तेमाल करते हुए पेड़ की लकड़ी को काटकर और उनके छोटे छोटे टुकड़ों के अंदर होल करके ग्रेफाइट को इसके अंदर डाल दिया और चिपका दिया। और फिर साल 1660 में जर्मनी में लकड़ी के टुकड़ों को काटकर उसमें ग्रेफाइट डालकर चिपका दिया जाता था। वहां पर इस तरह पेंसिल बनना शुरू हुआ। साल 1790 में फ्रांस और इंग्लैंड के बीच युद्ध हो गया, जिस वजह से फ्रांस को इंग्लैंड ने ग्रेफाइट की सप्लाई देना बंद कर दिया। फ्रांस में ग्रेफाइट का प्रतिबंध लग जाने के बाद इसकी कमी हो गई। तब फ्रांस के मंत्री ने अपने कमांडर और वैज्ञानिक निकोलस जैक्स कोंटे को इसका कोई हल निकलने के लिए कहा गया। कुछ दिनों के प्रयोग के बाद निकोलस ग्रेफाइट और चिकनी मिट्टी को पानी में मिलाया और एक मिश्रण तैयार किया। उस मिश्रण को सूखने के लिए तेज धूप में रख दिया। सूखने के बाद तेज आग की भट्टी में पका दिया और यहीं से वैज्ञानिक निकोलस ने देखा कि ग्रेफाइट में चिकनी मिट्टी को कम और ज़्यादा करने पर पेंसिल की लिखावट में फ़र्क आ रहा था और यहीं से एच एवं एच बी जैसी आधुनिक पेंसिल का निर्माण हुआ। और साल सत्रह सौ पचानवे में निकोलस जैक्स को इस आविष्कार का पेटेंट मिला। पेंसिल का आविष्कार तो हो गया, लेकिन पेंसिल का लिखा हुआ मिटाने के लिए भी काफ़ी प्रयास किए गए और 19वीं शताब्दी में रबड़ को पेंसिल के ऊपर लगाना शुरू किया था।
ऊपर लगाने का कारण ये था कि लिखा हुआ जल्दी से मिटाया जा सके। pencil कैसे बनाई जाती है? पेंसिल बनाने के लिए सबसे पहले लीड की आवश्यकता होती है। लीड बनाने के लिए ज़मीन के अंदर से ग्रेफाइट को निकाला जाता है और बाद में ग्रेफाइट को पीसकर पाउडर के रूप में बना लिया जाता है, जिसके बाद एक बड़े मिक्सचर में पीसा हुआ ग्रेफाइट, चिकनी मिट्टी, क्ले और पानी को डालकर लगभग 25 मिनट तक अच्छे से मिक्स किया जाता है। अगर कलर पेंसिल बनानी हो तो इन्हीं के साथ जिस कलर की पेंसिल बनानी हो उसी तरह का कलर डाल दिया जाता है। इसके बाद ग्रेफाइट और क्ले के पेस्ट को एक हाइड्रोलिक प्रेस मशीन में डाल दिया जाता है और हाइड्रोलिक प्रेस मशीन की मदद से इस पेस्ट की एक लंबी लीड बनाकर तैयार हो जाती है और बाद में इन लीड को लंबाई के अनुसार काट दिया जाता है। इन लीड को एक मशीन के अंदर डालकर सुखाया जाता है, जिससे इसमें मौजूद नमी खत्म हो जाए। लेकिन अभी लीड नर्म और नाजुक है। इन्हें कठोर बनाने के लिए एक इलेक्ट्रिक ओवन में 1500 डिग्री सेल्सियस पर 45 मिनट तक रखा जाता है। कलर वाली पेंसिल को बनाने की प्रक्रिया भी पहले जैसी ही है, बस इसमें जिस तरह की पेंसिल बनानी हो वो कलर साथ में मिला दिया जाता है। अगले प्रक्रिया में लीड को छः घंटों के लिए मोम में रखा जाता है ताकि लीड में बची हुई जगह भर जाए और पेपर पर काफ़ी स्मूथ चले। इनके बाद लीड का टेस्ट किया जाता है। टेस्ट में ये पता लग सके कि लीड कितना दबाव झेल सकती है। इन टेस्ट के बाद अन्य दो और टेस्ट किए जाते हैं। अब बारी आती है लकड़ी की। पेंसिल बनाने के लिए एक खास तरह की लकड़ी की आवश्यकता पड़ती है, जो इतनी कोमल होती है कि आसानी से छील सके और इतनी कठोर हो कि लिखते समय टूटे ना। पेंसिल बनाने के लिए देवदार की लकड़ी का उपयोग किया जाता है। अब बारी आती है पेंसिल के ऊपर कलर लगाने की। इस प्रक्रिया में सभी पेंसिल को एक एक करके कलरिंग डिवाइस में डाल दिया जाता है, जिसमें इन पेंसिल पर कलर की एक परत चढ़ जाती है। इसके बाद इन पेंसिल पर ट्रांसपेरेंस की एक परत चढ़ाई जाती है ताकि पेंसिल के ऊपर लगा कलर हटे ना। इन सभी प्रक्रिया के बाद पेंसिल पर कंपनी की सील लगाई जाती है। रबड़ वाली पेंसिल के लिए इनके ऊपर वाले हिस्से को दबाया जाता है और फिर रबड़ लगाया जाता है। जिस पेंसिल में रबड़ नहीं लगाया जाता उनके ऊपर एक विशेष तरह के कलर में डाल दिया जाता है।
अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।